तो की हालचाल दोस्तों, Mera Name hai सानू। अगर आप एक एक्सिस बैंक का ग्राहक हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत खास होने वाली है। एक्सिस बैंक ने 1 मई 2021 से अपना चार्जेज में कुछ बदलाव कर रही है, साथ में मिनिमम बैलेंस पर भी चार्ज को बढ़ा दिया है। इसके साथ ही अब जो है आपको मिनिमम बैलेंस जो है ज़्यादा रखना पड़ेगा अपने अकाउंट में। अगर आप एक्सिस बैंक का ATM कार्ड से कैश निकालते हैं तो इसका भी कुछ चार्ज को बढ़ा दिया गया है। आज की इस वीडियो में आपको सभी कुछ बताएंगे डिटेल्स में कि एक्सिस बैंक ने कौन-कौन सा चार्ज को ज़्यादा किया है और किस तरह का चार्ज लागू किया है, सब कुछ आपको बताएंगे डिटेल्स में। अगर आपको भी जानना है तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। बट दोस्तों उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बगल में एक बेल आइकन आएगा उसको भी प्रेस कर लीजिएगा और इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर कीजिएगा। आप मुझे Instagram पर भी मैसेज कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों अगर आप एक एक्सिस बैंक का ग्राहक हैं और अगर आपके पास Salary account है या फिर सेविंग अकाउंट है तो दोस्तों आपके लिए जो है 1 मई 2021 से सबसे पहला चार्ज है, अगर आप एक्सिस बैंक का ATM से पैसे निकालते हैं, इस चार्ज को लागू होने से पहले अगर आप एक्सिस बैंक का ATM से 4 से ज़्यादा ट्रांजैक्शन करते थे तो आपसे जो है 1000 रुपया का कैश निकासी पर 5 रुपया का चार्ज लगता था। लेकिन अब जो है 1 मई से आपको जो है 5 रुपया का जगह पे 10 रुपया चार्ज देना होगा। यानी अगर आप 1 मई 2021 के बाद से एक्सिस बैंक का ATM से कैश ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपको जो है 4 बार फ्री मिलेगा एक महीने में, और जैसे ही आप 4 बार से ज़्यादा ट्रांजैक्शन करेंगे तो आपको जो है 1000 रुपया पर 10 रुपया का चार्ज देना होगा। दूसरा चार्ज लागू किया गया है एक्सिस बैंक की तरफ से मिनिमम बैलेंस को लेकर। यह चार्ज जो है सेविंग अकाउंट के लिए है। पहले मेट्रो सिटी में 10,000 रुपया आपको मेंटेन करना होता था अपने अकाउंट में, लेकिन जो है इसे बढ़ाकर 15,000 रुपया कर दिया गया है। अब आपको जो है अपने अकाउंट में 15,000 रुपया मेंटेन करना होगा अगर आपका अकाउंट मेट्रो सिटी में है। इसके साथ ही अगर आपका अकाउंट मेट्रो सिटी में है और अगर आपका अकाउंट का टाइप प्राइम है या लिबर्टी सेविंग अकाउंट है तो आपको पहले जो है एवरेज मंथली बैलेंस मेंटेन करना होता था 15,000 रुपया, लेकिन अब जो है इसे बढ़ाकर पच्चीस हजार रुपया कर दिया गया है। ये सभी जो है 1 मई के बाद से लागू हो जाएगा। अगर आप 1 मई के बाद अपने अकाउंट में बैलेंस नहीं मेंटेन करेंगे तो आपको जो है प्रति सौ रुपया कम होने पर दस रुपया का चार्ज लगेगा। लेकिन दोस्तों पहले क्या होता था कि पहले जो है मिनिमम चार्ज जो इसका था डेढ़ सौ रुपया था, लेकिन अब जो है इसे घटाकर पचास रुपया कर दिया गया है। जैसे अगर आपका अकाउंट में पंद्रह हज़ार रुपया मेंटेन करना है और अगर आपका अकाउंट में चौदह हज़ार नौ सौ है तो दोस्तों आपको जो है इसके लिए पचास रुपया चार्ज देना होगा। पहले दोस्तों यह चार्ज जो है डेढ़ सौ रुपया था। इसी के साथ में पहले जो है अधिकतम चार्ज छः सौ रुपया था, लेकिन जो है इसे बढ़ाकर अब जो है आठ सौ रुपया कर दिया गया है। एक्सिस बैंक की तरफ से तीसरा बदलाव किया गया है Salary account में। अगर आपका Salary account है एक्सिस बैंक में और अगर आपका अकाउंट छः महीने से ज़्यादा पुराना है और किसी एक महीने में अगर आपका अकाउंट में सैलरी क्रेडिट नहीं होता है तो आपको इसके लिए सौ रुपया प्रति महीने चार्ज देना होगा। वही अगर आपका खाता में पिछले सत्रह महीने से कोई ट्रांजैक्शन नहीं हुआ है तो आपको जो है अठारहवें महीने में यानी अगला महीना में आपको जो है एक बार सौ रुपया चार्ज देना होगा। इसके अलावा अगर आप अपने एक्सिस बैंक का अकाउंट में पैन कार्ड डिटेल्स, जन्मतिथि अपडेट, पता अगर आप चेंज करवाना चाहते हैं, ईमेल आईडी वगैरह अपडेट करवाना चाहते हैं, अकाउंट ट्रांसफ़र करवाना चाहते हैं तो आपको दोस्तों इसके लिए जो है सौ रुपया चार्ज देना होगा। और एक्सिस बैंक की तरफ से दोस्तों SMS Alert का भी जो है चार्ज बढ़ा दिया है। पहले दोस्तों आपको जो है तीन महीने में पंद्रह रुपया चार्ज देना होता था, लेकिन दोस्तों अब जो है यहाँ पर आपको जो है एक एसएमएस के लिए पच्चीस पैसे चार्ज देना होगा। लेकिन इसमें आपको बता दें कि जो बैंक की तरफ से ओटीपी आता है, जो भी ऑफर वगैरह का एसएमएस आता है, ये सभी का चार्ज नहीं लिया जाएगा। तो एक्सिस बैंक की तरफ से यही चार्ज लागू किया गया है जो मैंने आपको डिटेल्स में बता दिया है। अगर वीडियो पसंद आए इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बगल में एक बेल आइकन आएगा उसको भी प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों अगर आप लोग कुछ भी पूछना हो, कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है, नीचे में कमेंट कर सकते हैं। आप मुझे Instagram पर भी मैसेज कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में।